जय माता दी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम बात करेंगे तुलसी की। वैसे तो तुलसी औषधि गुणों की खान है। सर्दी जुकाम होने पर तुलसी के पत्ते का काढ़ा पीने से तुरंत आराम मिलता है। हमारे हिंदू धर्म में तुलसी का बहुत बड़ा महत्व है। हर एक हिंदुओं के घर के सामने तुलसी का पौधा आपको ज़रूर मिलेगा। तुलसी के वृक्ष में साक्षात माता लक्ष्मी का निवास होता है। तुलसी को विष्णु प्रिया भी कहते हैं। अगर कोई व्यक्ति शांत हो गया है तो उस निर्जीव बॉडी का दाह संस्कार किया जाता है। अगर उसकी चिता में एक छोटी सी तुलसी की लकड़ी डाल दे तो आपने उसके वैकुंठ जाने का टिकट तो आपने करा ही दिया, साथ में सहस्त्रों वर्ष तक वैकुंठ में निवास करेगा। और दूसरी चीज़, वहाँ से निकलने वाला जो धुआं है उन सबके पुण्य में वृद्धि कर देता है। वैसे तो कहा गया है शमशान में जलने वाला दिया का जो धुआं होता है अगर आपके शरीर पर आ जाता है तो आपके तमाम पुण्य को नष्ट कर देता है। लेकिन अगर उसी चिता में तुलसी की एक छोटी सी लकड़ी डाल दी जाए तो कितना भी बड़ा पापी हो उसे सहस्त्रों वर्ष तक वैकुंठ में निवास मिलता है। तुलसी अपने आप में मोक्ष का द्वार है। तुलसी का एक पत्ता हो या मंजरी हो या जड़ हो या छाल हो, कुछ भी हो, आनंद कर देती है। भगवान शिव को शिव को आप मंजरी अर्पित कर सकते हैं। अगर शिव जी के मंदिर के पास आप तुलसी का पौधा लगा दें और तुलसी के पौधे की जो मंजरी है उसके गिरने से जितने तुलसी के पौधे बनेंगे उतने वर्षों तक आपको शिवलोक में निवास मिलता है। तुलसी की महिमा अमिट है। आप में अपने शरीर में एक भी तुलसी का मंजरी या तुलसी का पत्ता रखते हैं तो आपको यमदूत छू भी नहीं सकते। इतनी बड़ी महिमा है तुलसी का। उस तुलसी की सूखी लकड़ियों से हवन करने पर सहस्त्र वर्षों तक वैकुंठ में निवास मिलता है। ये पद्म पुराण में वर्णित है। तो ऐसे ज्ञानवर्धक बातों के लिए आप हमसे जुड़े रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय माता दी।